संदेश खाली कांड बंगाल की सरकार की गले की फास बनता चा रहा है संदेश खाली में हुई शरमना घट्टा पर जहां सियासत अपने शबाब पर है तो वहीं अब कलकत्ता हाइकोर्ट भी सक्त हो गया है हाई कोट में संदेश खाली में महिलाओं पर अत्यशार की जाच के लिए बने आयोग के गठन पर जनहित याची का लगाई गई थी जिस पर कलकत्ता हाई कोट ने सुनवाई के दौरान बंगाल सरकार को जम कर फटकार लगाई सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि भले ही संदेश खाली पीडितों के आरोब एक परसेंट ही सच क्यों ना हो वो शर्मनाक हैं अगर ऐसा है तो पूरा प्रशासन और सत्ताधारी पार्टी सौ फीजदी जिम्मेदार हैं सुनवाई के बाद मामले में कलकत्ता हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षिद रख गिया संदेश खाली मामले में बंगाल की ममता सरकार चोतरफा घिरते दिख रही है गुरवार को कोच बिहार में रैली करते हुए पिया मोदी ने संदेश खाली मोद्दे पर सरकार को खेरा पिया मोदी ने कहा कि संदेश खाली के गुनागारों को बक्षा नहीं जाएगा पीडितों को इंसाफ जरूर मिलेगा पीजेपी ही है जो यहां माताओ बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है पूरे बंगाल ने पूरे देश ने देखा है कि कैसे टीएमसी सरकार ने संदेश खाली के गुनागारों को बचाने के लिए पूरी ताकट लगा दी संदेश खाली की महलाओं के साथ जो हुआ वो पीएमसी के अत्याचार की पराकाश्टा थी अब बीजेपी ने संकल पलिया है कि वो संदेश खाली के दोश्यों को सजाद दिलवा कर ही रहेगा उन्हें जिन्दगी जेल में ही काटनी पड़ेगी उदर बंगाल की सियां ममताब एनर्जी ने बीजेपी पर तीखा हमला बोला ममताब एनर्जी ने कहा कि जहरीले साफ पर भरोसा कर सकते हैं लेकिन बीजेपी पर नहीं लोक सबाचुनाव से पहले बंगाल में लड़ाई दिल्चस्प होती जा रही है बीजेपी और टीमसी आमने सामने है बीजेपी महिला सुरक्षा और कानून विवस्था खोले कर बंगाल सरकार को घेर रही है तो वहीं टीमसी, सीए, एनार्सी और रोजगार पर बीजेपी पर हमलावर है बीजेपी ने संदेश खाली को मुद्दा बना लिया है संदेश खाली पर बीजेपी टीमसी को किसी तरह की धील देने को तयार नहीं है हर बदलते दिन के साथ बंगाल सरकार के मुश्किले बढ़ती ही जा रही है